बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to my channel. So uh, किसी ने मुझे रिक्वेस्ट की थी कि मैं इस टॉपिक पे वीडियो बनाऊँ कि टीचर्स की जॉब के लिए uh, यहाँ पे कैसे अप्लाई करें एंड कैसे मिलती है ये jobs. So let me clear you one thing कि मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, uh, जो मेरा एक्सपीरियंस है मैं आपके साथ शेयर करूँगी एंड जो चीज़ मुझे काम आई एंड बिना एक्सपीरियंस की मुझे कैसे जॉब मिली टीचर की, सो वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। ओके, सो सबसे पहले तो मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ एंड मैं वो ये भी बता दूँ आपको कि मैं बिल्कुल भी टीचिंग फील्ड से नहीं थी, लेकिन यहाँ के मुझे टीचिंग की जॉब कैसे मिली एंड मैंने क्यों की टीचिंग की जॉब। एक्चुअली मैं यहाँ पे जब आई थी तो I was trying to get cashier job, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस जो था वो कैशियर का था। सो, मैं सोच रही थी कि मुझे कोई मार्केटिंग की या फिर कोई कैशियर की जॉब मिल जाए, लेकिन मैं एक साल ट्राई करने के बाद मुझे यहाँ पे कोई भी जॉब नहीं मिली जो कि मेरा एक्सपीरियंस था एंड जो मेरा फील्ड था। सो मुझे यहाँ पे जॉब नहीं मिली। सो जो लोग यूएई आ रहे हैं या फिर वो लोग आने का सोच रहे हैं एंड वो लोग ये सोचते हैं कि Dubai में जॉब बहुत इजीली मिल जाएगी, तो let me clear you one thing कि यहाँ पे जॉब मिलना इतना आसान नहीं है, इट्स वेरी डिफ़िकल्ट। लाइक मैंने लोगों को देखा है एक एक डेढ़ डेढ़ साल भी आ, लोग यहाँ पे बैठे रहते हैं जॉब की इंतज़ार में, लेकिन उनको जॉब नहीं मिलती है। सो यहाँ पे जॉब मिलना इट्स वेरी डिफ़िकल्ट, या जॉब मिलती है लेकिन टाइम लगता है एंड आपको काफ़ी सारा एक्सपीरियंस चाहिए होता है। सो ओके, सो मैंने एक साल ट्राई किया था जॉब के लिए जो मेरी फील्ड थी, लेकिन मुझे नहीं मिला। सो, मैंने काफ़ी लोगों से कहा था कि आ, मुझे जॉब चाहिए, तो मुझे जो जॉब मिली है वो रेफरेंस से मिली थी। ज़रूरी नहीं है कि आपको भी रेफरेंस से ही मिले, आ, मुझे रेफरेंस से मिली थी, लेकिन मुझे भी इंटरव्यू देना पड़ा था। एंड मैं जब जॉब पे लगी थी सो आ, मैं एक महीने के ट्रायल की जॉब पे लगी थी, लेकिन उन लोगों को मेरा काम काफ़ी पसंद आ गया था तो उन्होंने मुझे जॉब पे कंटिन्यू किया था। सो ये भी डिपेंड करता है कि आपके जॉब आपका जॉब पे जो है वो बिहेवियर एंड सब कुछ कैसा है, सो उस हिसाब से भी आपका जॉब जो है वो डिसाइड होता है। सो, मैं थी नर्सरी टीचर। सबसे पहले मैं नर्सरी टीचर में ही लगी थी। आ, मैंने अराउंड एक साल जॉब की है वहाँ पे नर्सरी स्कूल में। सो एंड उसके बाद अभी कुछ टाइम पहले ही मैंने जॉब छोड़ी है। सो जॉब मुझे कैसे मिली आ, ये मैंने आपको बता दिया। एंड uh, मैंने उसके बाद भी कैसे ट्राई किया वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। सो uh, अगर आपको ट्राई करना है तो आप डिफरेंट डिफरेंट पोर्टल्स पे जाके भी ट्राई कर सकते हैं, जैसे कि लिंक्डइन है या फिर आप नौकरी गल्फ पे भी ट्राई कर सकते हैं। एंड uh, बहुत सारे पोर्टल्स हैं जहाँ पे आप अपनी सीवी अपलोड कर सकते हैं अगर आपके पास एक्सपीरियंस अच्छा है टीचिंग का। तो मैं स्पेशली टीचिंग के लिए कह रही हूँ, हाँ हो सकता है आपको किसी और फील्ड में भी ये चीज़ काम आ जाए। सो आप इन सारे पोर्टल्स पे ट्राई कर सकते हैं। एंड सबसे आसान तरीका है जो मुझे काम आया एंड मैंने काफ़ी सारे इंटरव्यू दिए हैं। सो, मैं क्या करती थी कि मैं गूगल पे जाती थी एंड मैं सर्च करती थी कि मेरे आसपास जो है वो कौन सी कौन सी स्कूल्स है। सो, उनके मैं फ़ोन नंबर्स लेती थी एंड डायरेक्टली मैं व्हाट्सअप पे ही उनको कांटेक्ट करती थी। सो, आप ये भी ट्राई कर सकते हैं अगर आप ये सारे पोर्टल्स पे नहीं जाना चाहते किसी रीज़न से सो आप डायरेक्टली व्हाट्सअप पे भी इनको कांटेक्ट कर सकते हैं इवन आप ईमेल भी कर सकते हैं। सो, ये काफ़ी ईजी रहेगा आपके लिए क्योंकि जब आप पोर्टल्स पे ट्राई करते हैं तो काफ़ी टाइम लग जाता है जवाब आने में। सो, अगर आप व्हाट्सअप से उनसे उनसे कांटेक्ट करना चाहें तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। सो, ये था मेरा कुछ एक्सपीरियंस। आई होप कि आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी इससे। ओके सो नेक्स्ट चीज़ है कि अगर आपको किसी रीज़न से टीचिंग की जॉब नहीं मिल रही है, आप टीचिंग फील्ड से हैं, जैसे कि आपने टीचिंग से रिलेटेड कोई कोर्स किया है लेकिन आपको टीचिंग की जॉब नहीं मिल रही है, तो सबसे बेस्ट तरीका है कि आप घर से ही ट्यूशन स्टार्ट करें। जितना ज़्यादा एक्सपीरियंस आपके पास होगा उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट होगा। आप ये ना सोचें कि मुझे जॉब नहीं मिली है एंड पता नहीं कितना टाइम लगेगा ये वो। मैंने पहले ही बता दिया कि यहाँ पे जॉब मिलना डिफ़िकल्ट है, लेकिन अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको जॉब मिलना इतना डिफ़िकल्ट नहीं होगा। हाँ, टाइम ज़रूर लगता है लेकिन जॉब इंशाल्लाह आपको ज़रूर मिल जाएगी। सो आप ये चीज़ कर सकते हैं। मैंने भी यही किया था। सबसे पहले तो आप ट्यूशन्स, होम ट्यूशन से या फिर आप किसी भी ट्यूशन से स्टार्ट करें। यहाँ पे ट्यूशन्स का बहुत ज़्यादा क्रेज़ है, लाइक पेरेंट्स स्कूल के साथ साथ भी टीचिंग बच्चों को ट्यूशन्स दिलाते हैं। सो आप अपने फील्ड के हिसाब से ट्यूशन करवा सकते हैं, जो भी आप जिस चीज़ में भी एक्सपर्ट है। सो, पहले होम बेस से ट्यूशन स्टार्ट करें, उसके बाद हो सकता है आपको थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाए तो उसके बाद आप स्कूल्स वगैरह में ट्राई कर सकते हैं। मैंने काफ़ी सारी लेडीज़ देखी है, इवन मैं खुद भी ट्यूशन्स लेती हूँ। सो आपको यहाँ पर रहकर कुछ साइड खर्ची तो निकालनी पड़ती है, आप घर पे नहीं बैठ सकते हर वक्त, सो कुछ ना कुछ तो आपको करना ही पड़ता है। एंड दूसरा कि अगर आपको किसी बड़ी स्कूल में जॉब नहीं मिल रही है तो must try from small schools, like जो भी छोटी छोटी स्कूल्स हैं उनसे भी ट्राई करें आप। ज़रूरी नहीं है कि आपको आपके पास अच्छा एक्सपीरियंस है तो आपको डायरेक्टली ही बड़ी स्कूल में जॉब मिल जाएगी या किसी बड़ी जगह पे जॉब मिल जाएगी। मैं अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ आपको, मैंने एक साल जॉब की है फिर भी मुझे नहीं मिली है, तो आप इमेजिन कर सकते हैं मेरे पास ऑलमोस्ट एक साल जैसा एक्सपीरियंस था टीचिंग का, लेकिन फिर भी मुझे नहीं मिल रही है जॉब। सो आप छोटी छोटी स्कूल से स्टार्ट करें। आ, मैं भी जो जॉब करी थी वो होम बेस्ड किंडरगार्टन था, लेकिन अच्छा था, बट मैंने छोड़ दिया कुछ रीजंस की वजह से। I don't want to go too much personal. So like आप छोटी छोटी जगहों से स्टार्ट कर सकते हैं। आप इवन घर पे भी चाहे तो छोटे छोटे बच्चों को पढ़ा सकते हैं आप।
अच्छा, एक और चीज़ जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना भूल गई थी कि मैंने रिक्रूटमेंट कंपनी से भी ट्राई किया था जॉब के लिए, जिसमें आपके पास आ, कुछ वो लोग अमाउंट चार्ज करते हैं एंड उसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए भेजते हैं। डोंट ट्राई दिस, मैं सच बता रही हूँ, मेरा बहुत ही बुरा एक्सपीरियंस रहा है उन लोगों के साथ। उन्होंने मुझे जो है वो दो जगह पे इंटरव्यू के लिए हाँ मैसेज भेजा था, उसमें से मैंने एक इंटरव्यू दिया था एंड दूसरा जो था वो मुझे बहुत ही वर्स्ट किस्म का उन लोगों ने रेफरेंस भेजा था। सो वहाँ मैंने इंटरव्यू भी नहीं दिया एंड उसके बाद उन लोगों ने जो है वो मुझे मैसेजेस वगैरह भी जो आ, मैं करती थी उसका रिप्लाई देना बंद कर दिया। सो ये मेरा बहुत ही वर्स्ट एक्सपीरियंस था। इवन मेरे पैसे बर्बाद हो गए, टाइम बर्बाद हो गया एंड लाइक जो है वो मुझे एक अच्छा खासा जो है वो नुकसान हो गया। So I will suggest you कि कभी भी इस तरीके की रिक्रूटमेंट कंपनीज जो होती हैं जॉब के लिए उनके ऊपर कभी भी ट्राई मत करें, खुद से ट्राई करें, चाहे कितना भी वक्त लगे, चाहे आपको कितनी भी मेहनत लगे, कितनी भी स्ट्रगल करनी पड़े जॉब ढूंढने के लिए, लेकिन कभी भी रिक्रूटमेंट कंपनी से ट्राई मत करिएगा। ये मेरा बहुत ही बुरा एक्सपीरियंस था। ओके, यहाँ पे डे केयर का भी काफ़ी ज़्यादा क्रेज़ है। सो आप चाहें तो घर से भी डे केयर कर सकते हैं या फिर आप किसी डे केयर में भी जॉब कर सकते हैं। सो मैं भी जो कर रही थी वो डे केयर के साथ नर्सरी थी। सो, मुझे अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो गया है। डे केयर के लिए आपको कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं होती है, आपको बस पेशेंस चाहिए होता है, क्योंकि आपको पता है बच्चों के साथ पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी होता है। हर तरीके के आपको बच्चे मिलते हैं, आ, कोई बहुत ज़्यादा नॉटी भी होता है, कोई बहुत ज़्यादा क्रैंकी भी होता है। सो हर तरीके के बच्चों को आपको हैंडल करना होता है। सो उसके लिए आपको बहुत पेशेंस की ज़रूरत होती है और कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं। अच्छा, आ, मुझे जो किंडरगार्टन की जॉब मिली थी वो बिना एक्सपीरियंस के मिली थी एंड लाइक uh, मुझे रेफरेंस से मिली थी, लेकिन हाँ ऑफकोर्स मैंने इंटरव्यू दिया था जैसा कि मैंने आपको बताया। सो लाइक उसके बाद मैंने कंटिन्यू किया। सो, उसमें सबसे बड़ा जो मेन रीज़न था कि आपको सबसे मेन चीज़ चाहिए होती है कि तो आपको पेशेंस बहुत रखना पड़ता है बच्चों के साथ, प्लस आपको जो है वो उनको एक you know बहुत फ्रेंडली रहना पड़ता है बच्चों के साथ, क्योंकि ये वो बच्चे होते हैं जिनके पेरेंट्स पूरा पूरा दिन जॉब पे होते हैं एंड आपको उनको डे लुक आफ्टर करना होता है। कभी कोई बच्चा रो रहा है, कभी कोई बच्चा बीमार है, कभी कोई बहुत ज़्यादा जो है वो शरारती बच्चे होते हैं। सो आपको हर तरीके से उनको हैंडल करना आना चाहिए। आप हर वक्त अगर आप खुद ही चिड़चिड़े होंगे तो आप कभी भी बच्चों को जो है वो अच्छे से हैंडल नहीं कर सकेंगे। सो मेक श्योर करें कि जब भी आप डे केयर में या किसी किंडरगार्टन में जॉब कर रहे हैं तो आप खुद भी बहुत ज़्यादा पेशेंस हो, चाहे आपकी लाइफ में कितनी भी प्रॉब्लम्स चल रही हों, लेकिन आपको जो है वो बच्चों को हर तरीके से हैंडल करना आना चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए होता है। सो एंड रही किंडरगार्टन की जॉब की बात, तो अगर आपके पास बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं है, जस्ट लाइक मी, मैं बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं थी, ज़ीरो एक्सपीरियंस था। सो आप चाहे तो यूट्यूब से जो है वो चीज़ें सर्च कर सकते हैं कि किंडरगार्टन के बच्चों को किस तरह से पढ़ाया जाता है। बहुत ईजी है, बस आप आपको एक से दो दिन लगेंगे सारी चीज़ें सीखने में।
सो, अगर आप चाहें तो ये भी ट्राई कर सकते हैं। सो, मेरे पास जो भी इंफॉर्मेशन थी मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। सो, इंशाल्लाह हो सकता है कुछ चीज़ें आप लोगों के काम आ जाए। ज़रूरी नहीं हर चीज़ आपके काम आए। जो भी मेरे पास इन्फॉर्मेशन थी मैंने आपके साथ वही शेयर की है। मैं इसमें चीज़ में कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ। सो आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो please like share and subscribe कर दे। अल्लाह हाफिज़।